हेलो एवर्यवन कैसे आप सब लोग स्वागत आपका मेरे यूटूब चैनल में आज मैं आपको हमारे घर दिखाने जा रहा हूं जो कि अर्मोस्ट रेडी हो चुके हैं यह दो सेवन बीच के हैं इसके साथ में तीन फोर बीच के हैं और इसके फ्रंट में तीन और त्री करियर की दरफ आप अपने हिसाब से भी काम करवा सकते हैं अगले हाउस में यह उप्षिन मिल जाएगा आपको यह हमने किसी को घर रेडी करके दिया है अभी एक मंत में पूरा कंप्लीट हो जाएगा यह आपका परकिंग एरिया आ जाता है गाड़ी आप यहां पर पूरा स्पेस है बड़ी गाड़ी यह लिए आप पाक कर सकते हैं इस साइड में आपका टूवी लगी पाकिंग है इसके नीचे आपका वाटर टैंक है तो चलते हम अंदर की तरफ यह आपका जैसे आप एंटर करते हैं होल आ जाता है होल का जो साइज रहेगा वो है 12-16 का यह दे देंगे जो भी आप वीडियो में देख रहे हैं 2BHK में भी, 3 में भी, 4 में भी, 5BHK में भी, 7BHK में भी यह देखिए इस ट्रील वाली ग्रील है साबने आपका LCD पैनल है इसमें भी लाइटिंग वर्क किया हुआ है देख सकते हैं आप राइट हैंड साइड स्क्रेन पर यह आपका किचन आ जाता है किचन का जो साइज है वो 6-28 का है देखिए अगर आप महाली के एरिये में रहते हैं ख़ड में रहते हैं या फिर कहीं दूर से भी वीडियो देख सकते हैं तो हम आपको इस एरिये में कहीं भी घर बना के भी दे सकते हैं अगर आपका कोई खाली प्लोट है सेम इंटीरियर के साथ इसका जो प्राइज रहेगा वो 17 सु रुपे पर स्क्वार फिट के साथ से रहेगा जिसमें हमारा मेट्रियल भी इंक्टूडेट है ये पूरी किच्छन हैड्रोलिक है सारे डोस अटोमेट अटोमेटिकली बंद हो जाते हैं देबल सिंक दिया हुआ है आप सब्सक्राइब जरूर किया करिए ताकि हमारी आने वाली और वीडियो आप देखते रहे हैं आपको पता लगते रहे ये देखिए अगर इसको आप हलका सा पूश करेंगे अटोमेटिकली अनदर खुद बेखुद चले जाते है ये देखिए क्योंकि कॉर्णर में समान रखना और निकालना बहुत मुश्किल होता है इसलिए दिया हुआ है आप इसलिए इसको अंदर की दरफ कर सकते हैं देखिए औ्टोमेटिकली सारा अंदर चला जाता है यह देखिए हलका से पुष्ट करने की जरुत है औ्टोमेटिकली अंदर चला जाता है यह देखिए यह जो हमारे साथ हाउस है यह सारे हमारे हैं रुद्याना हाईवे पर इससे अलग हमारे पास वन भी इसके की इन्वेस्मेंट है वो भी हमारे अपार्टमेंट से है उसके जो प्राइज है 14,90,000 से स्टार्ट है और 8,000 रुपे पर मंद के साफ़ से हम रेंटल इंकम के से देते हैं उनका एग्रिमेंट हमारे साथ ही हो जाता है तूब एचके का भी ऑप्शन है यह था हमारा किचन अब चलते हम बेडरूम की तरफ बेडरूम का जो साइज रहेगा वो है हमारा 11,13 गा यह देखे पूरी लाइटिंग फाल्सेलिंग ग्राउंड फ्लोर में पूरे घर में जितने भी हमारे हाउसेज है उसमें पूरी फाल्सेलिंग बुड़न वक सारा कंप्लीट करके दे र बुड़न वक सेम ऐसा ही रहेगा स्लाइडिंग डोग के साथ आपकी बुड़रॉप से एसी की फिटिंग दिवी है स्प्लिट एसी की एक होल में और दोनों बेडरूम में अलग-अलग कका जो साइज रहेगा रहेगा थो जो रहें वरक और पूरा अगया उप पूरी बिल्टर होते हैं वो साथ फीट तक करके देते हैं हमने इसमें पूरी फूल आइच में गवाक करके दिया हुआ है कि इसमें जो हमारा बात फिटिंग रहेगी वो सिरा की रहेगी अगर आपके पास लेंड है तो आप हमसे कंसक्षिन भी करवाके दे सकते और रिटन में एक एक्रिमेंट होगा जो जो मैटेयल हम लगाएंगे जिन हिसाब से हम काम करेंगे वह सलाइब बाइश लाइब उसमें चलता रहे가 इससे पहले हमने और भी घर बना के दिया है वह भी आप हमसे देख सकते हैं हमारा जो ओफिस रहेगा वह हमारा काउनपूर जो पुलीशों की है उसकी बैक साइड में देखें दूसरा रूम इसका भी साइज जो रहेगा वह 11-13 का रहेगा यह जो एलसेडी पैनल है यह एकसा वक कराया है कस्समर ने यहापका वाशिंग एरिया है और यहापका बाशींग आपका वाश्षान झाल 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 झाल